फ्रेंड्स, chicken biryani एक ऐसी डिश है जो हर घर में जिसे भी थोड़ी बहुत कुकिंग की नॉलेज होती है वो बना ही लेते हैं। तो क्या है ऐसा न्यू मेरी chicken biryani की रेसिपी में? तो मैंने इसमें कुछ सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स डाले हैं और कुछ ऐसा इसमें प्रोसेस ऐड किया है जो इसे बहुत ही लाजवाब बना देता है। और आप इसका रिज़ल्ट जब आप इसे बनाएंगे तो एक अल्टीमेट रिज़ल्ट आने वाला है। बहुत ही ज़बरदस्त ये chicken biryani बना बन करके तैयार होती है। मैंने कई तरह की बिरयानी बनाई है और खाई भी है। हर बिरयानी अच्छी बनती है और सबका टेस्ट भी बहुत अच्छा और डिफरेंट होता है। इस बिरयानी का टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त, एकदम अल्टीमेट होता है। मतलब आप इसे रेगुलर बेसिस पे बना सकती हैं। Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त आशु। तो चलिए कुछ यूनिक सी बिरयानी बनाना सीखते हैं। तो इसके लिए मैंने चिकन लिया है एक के जी और उसे मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है और उसे स्ट्रेन करके रख लिया है। यहाँ पे मैंने नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लिया है एक चम्मच और एक पिंच ऑफ फूड कलर डाला है मैंने और इसे अच्छी तरह से सारे पीसेस में मिक्स कर लेना है। तो कलर और नमक सारे पीसेस में लग जाएंगे। उसके बाद हमें इसे थोड़ी देर के लिए मैरिनेट करने के लिए रख देना है, कुछ हाफ एन आवर। और इधर मैंने छः आलू को बॉईल करके रख लिया है और यहाँ मैंने कुछ लिए हैं पंद्रह से बीस काजू और दो चम्मच मैंने खसखस लिया है, यानी कि पोस्तो दाने। तो इनको ग्राइंड कर लेना है, बिल्कुल बारीक ग्राइंड करके रख लीजिएगा आप एक साइड में। और यहाँ पे मैंने कुछ खड़े गरम मसाले लिए हैं। तो दो इंच मैंने सिनेमन स्टिक ली है, छः से सात लौंग ली है, एक बड़ी इलायची ली है और चार से पाँच मैंने छोटी इलायची ली है। तो यहाँ पे मैंने चार बड़े साइज़ का प्याज लिया था और मैंने सारे जो गरम मसाले मैंने अभी आपको दिखाए हैं उन प्याज को और गरम मसाले को अच्छा और चार ग्रीन चिलीज यानी कि हरी मिर्चों को मिला करके मैंने एक पेस्ट बना लिया है। और यहाँ पे मैंने कुछ अलग से पेस्ट बनाए हैं। तो यहाँ मैंने चार से पाँच टमाटर बड़े साइज़ के लिए उसको पेस्ट बनाया है और एक बंडल मैंने धनिया के पत्तियों का पेस्ट बनाया है और दो मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने यहाँ पे कट करके रख लिया है। यहाँ पे लिया है मैंने चावल और ये Basmati Rice है और एक के जी लिया है मैंने इसे। ये देखिए लंबे दाने वाले बिरयानी के चावल है। आप इसे बिरयानी को सेला राइस में भी बना सकती हैं, बट मैंने यहाँ Basmati Rice लिया है और इसे मैंने हाफ एन आवर के लिए भिगो करके रख दिया था। तो अच्छे से वॉश करके ही इसे भिगोना है।
अब मैंने इसमें एक कढ़ाई में मैंने तेल अच्छी तरह से जब गर्म हो गया है तो उसमें मैंने आलू को फ्राई करना है। तो आलू को आपको हाई फ्लेम पे ही फ्राई करना है क्योंकि ये ऑलरेडी बॉइल्ड आलू है तो हमें इसे कुक नहीं करना है, बस इसके जो ऊपर का लेयर है वो क्रिस्पी बन जाए तो हमें इसे फिर निकाल लेना है। फ्लेम को लो करके हमें इसे निकाल लेना है। जब हम आलूओं को बॉईल करेंगे ना फ्रेंड्स तो उसी वक्त नमक और फूड कलर डाल देंगे ताकि जब ये बॉयल होंगे तो ये एक इवनली कलर स्प्रेड हो जाएगा चारों तरफ से और अंदर तक आलूओं के नमक चला जाएगा। तो आप एक चम्मच भर करके नमक डालेंगे बॉयल होने के टाइम पे। और उसी तेल में फिर मैंने यहाँ पे मैरिनेटेड जो चिकन रखा हुआ था वो उसे डाल दिया है। तो आप इसे दो से तीन बैच में इसे फ्राई कीजिए, अपने चिकन की क्वांटिटी पर ये डिपेंड करता है। तो मैंने इसे दो बैच में फ्राई किया है। तो फ्लेम यहाँ पे हाई रहेगा, हमें ऊपर से अच्छी तरह से फ्राई कर देना है। और जब एक साइड से फ्राई हो जाएगा तो हमें इसे चला करके फ्लिप कर लेना, यानी कि दूसरी साइड भी फ्राई कर लेना है चिकन को। तो ये देखिए बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं चिकन और इसे अब बारी आई है निकालने की। तो मैंने एक स्ट्रेनर के हेल्प से इसे निकाल लिया है ताकि मैक्सिमम ऑयल जो है वो निकल जाए और इसे एक अलग बर्तन में निकाल लिया है मैंने। ये देखिए सारे चिकन मेरे फ्राई हो चुके हैं। तो ज़्यादा फ्राई नहीं करना है हमें फ्रेंड्स, बस उसका ऊपर का जो लेयर है वो फ्राई हो जाना चाहिए। फिर वही तेल में मैंने एक चम्मच ज़ीरा डाला है और दो तेज के पत्ते डाले हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे जब वो ज़ीरा और तेज पत्ते का फ्लेवर रिलीज़ हो जाएगा तो हमें दो जो मैंने कट करके रखा था प्याज उसे डाला है और हाई फ्लेम में हमें प्याज को फ्राई कर लेना है गोल्डन कलर का। उसके बाद हमने जो ग्राइंड करके रखा है प्याज और गरम मसालों को, तो वो पेस्ट को हमें इसमें ऐड कर लेना है और इसमें नमक ऐड कर लेना है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो ध्यान रहेगा कि नमक हमने चिकन में भी ऐड किया हुआ है। तो एक चम्मच मैंने यहाँ पे काश्मीरी लाल मिर्च डाला है, एक चम्मच तीखा लाल मिर्च डाला है, एक चम्मच ज़ीरा पाउडर डाला है और एक चम्मच गार्लिक पेस्ट और एक चम्मच जिंजर पेस्ट को मैंने इसमें ऐड कर लिया है। तो ये देखिए अब जब सारे मसाले इसमें डाल चुके हैं तो हमें इसे अच्छी तरह से कुक कर लेना है। और यहाँ पे जब ये एक से दो मिनट कुक हो जाएंगे उसके बाद यहाँ पे जो टोमेटो का पेस्ट बना के रखा था मैंने और जो मैंने धनिया की पत्तियों का पेस्ट बना के रखा था वो दोनों ऐड कर लेना। तो ये दो जो सीक्रेट एक मतलब इंग्रेडिएंट है फ्रेंड, क्योंकि धनिया की पत्तियों को पेस्ट बना करके आप लोगों ने कभी भी इस तरह का chicken biryani नहीं बनाया होगा, तो ये बहुत ही ज़बरदस्त इसका फ्लेवर निकल करके आता है। तो यहाँ पे मैंने हाई फ्लेम कर दिया था और इसे ढक करके मुझे इसको भूनना है मसालों को, क्योंकि ये फिर बहुत ज़्यादा उछलने लगते हैं और आपको डर है जलने का, तो इसे प्लीज़ इसे लिड से कवर करके ही फ्राई कीजिएगा।
जब अच्छी तरह से मसाले फ्राई हो जाएंगे उसके बाद मैंने एक कटोरी इसमें दही डाली है और उसके बाद भी दही डालने के बाद भी हमें इसे अच्छी तरह से फ्राई करना है। जब मसाले पूरी तरह से फ्राई हो जाएं, तेल ऊज आउट होने लगे, उसके बाद ही हमें चिकन ऐड करना है और फ्लेम को लो कर देना है और लिड को कवर करके हमें इसे चिकन को कुक करना है, यानी कि पूरी तरह से टेंडर हो जाने चाहिए। तो जब तक चिकन कुक हो रहे हैं मैं यहाँ पे चावल चढ़ा देती हूँ। तो मैंने एक हांडी ली है, उसमें मैंने दो चम्मच ऑयल लिया है और मैंने कुछ गरम मसाले डाले हैं, जिसमें मैंने सिनेमन स्टिक दो इंच लिया है, छः से सात लौंग है, एक बड़ी इलायची है, एक जावित्री है, शाहजीरा एक चम्मच है और छोटी इलायची मैंने चार से पाँच लिए। तो इन सारे गरम मसालों का हमें तेल में डाल देना है और जैसे ही इसका फ्लेवर रिलीज़ हो जाएगा, इसे अच्छी तरह से क्रैकल होने देना है। फ्लेवर जब रिलीज़ हो जाएगा तो इसमें हमने डालना है दो तेज पत्ते और उसके बाद ही हम इसमें ऐड करेंगे चावल। तो चावल को मैंने अच्छी तरह से स्ट्रेन कर लिया था क्यों और ताकि इसमें कुछ भी पानी के पार्ट्स ना रहें। तो उसके बाद हमें इसे उसमें जैसे मैंने एक के जी चावल लिया है, यानी चार कप चावल है, तो मैं इसमें आठ कप पानी डाल रही हूँ। तो आप लोगों को मालूम है ना कि पुलाव कैसे बनता है बिरयानी का, तो अगर नहीं मालूम है तो मैं यहाँ पे आई बटन में लिंक दे दूँगी, आप देख लीजिएगा कि मैंने मटन बिरयानी में कैसे पुलाव बनाया है, तो आप लोग उस तरह से बना लीजिएगा। तो यहाँ पे चिकन ऑलमोस्ट कुक हो चुके हैं। उसके बाद ही मैंने जो काजुओं का पेस्ट बना के रखा तो उसे ऐड कर रही हूँ और उसे कुछ एक से दो मिनट के लिए हमें लो फ्लेम पे कुक करना है। लिड से कवर करके कुक कीजिएगा ताकि अच्छे से सारा फ्लेवर उसमें चिकन में चला जाए। तो यहाँ पे देखिए पुलाव ऑलमोस्ट कुक हो चुके हैं। मैंने ऑलमोस्ट इसलिए कहा कि मैंने यहाँ पे चावल को 90 परसेंट ही कुक किया है और बाकी के रिमेनिंग टेन परसेंट मैं इसे दम लगाने के बाद कुक करूँगी। तो हाफ क्वांटिटी जितने चावल के मैंने उसे एक, एक अलग बर्तन में निकाल लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे चिकन ऐड कर रही हूँ और उसकी लेयरिंग कर रही हूँ। तो रिक्वायर्ड क्वांटिटी ऑफ चिकन मैंने यहाँ पे डाल दिया है और उसके बाद मैंने एक लेयर बनाया चावल का और थोड़े से चिकन और मैंने इसमें डाल दिए और इसमें अब मैं आलू को अच्छी तरह से अलाइन कर रही हूँ। इसके बाद मैं जो बचे हुए जो लास्ट के चावल हैं उन सारे चावलों को मैं इसमें डाल दूँगी। और यहाँ पे मैंने थोड़े से फ्राइड अनियन को यहाँ पे गार्निश किया है, जिसे मैंने पहले से रख लिया था फ्राई करके, और मैंने स्लिट कट करके हरी मिर्चों को यहाँ पे ऐड किया है। थोड़ी सी मैंने यहाँ पे धनिया की पत्तियों से इसे गार्निश कर दिया है और लिड से कवर करके मैं यहाँ पे इसे फ्लेम हाई फ्लेम पे पहले मैं इसे पाँच मिनट के लिए कुक करूँगी। और फ्लेम और हांडी के बीच में मैंने एक तवा रख लिया है और जब पाँच मिनट इस हाई फ्लेम पे कुक हो जाएंगे उसके बाद मैंने इसे फ्लेम को लो कर दिया था और उसके बाद मैंने इसे दस मिनट के लिए दम पे रखा था। और जब अच्छी तरह से दम हो चुके हैं, दम लग चुका है बिरयानी को, तो फिर मैं इसे डिश आउट कर रही हूँ। तो ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त सी खुशबू आ रही है मेरे किचन में। ये बिरयानी बन कर के पूरा घर आपका एकदम दम दम खुशबूदार हो जाता है। बहुत मज़ेदार से लग मतलब खुशबू ही इतनी मज़ेदार लगती है कि आपको खाने का मन करेगा जस्ट बनने के बाद ही कि बस बने और ये बिरयानी हम खा लें। तो आप लोग ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। ये बिरयानी मैंने बनाई है इसलिए इस, इसकी तारीफ़ मैं नहीं कर रही हूँ, आप लोग भी इसे बनाइए, ट्राई कीजिए और फिर बताइएगा कि ये बिरयानी कैसी बनी है आप लोगों की। चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, मेरी वीडियोस को लाइक एंड शेयर कर दीजिए फैमिली फ्रेंड्स में और बेल आइकन को हिट कर दीजिए फ्रेंड्स, ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। और फ्रेंड्स अगर आप लोग का कोई भी रेसिपी आप लोग मुझसे बनवाना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं ट्राई करूँगी उस रेसिपी को बनाने की। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आप लोगों की डिमांड्स को पूरे किया जाए। तो प्लीज़ आप लोग मुझे फरमाइश कर सकते हैं अपने पसंद की कोई भी रेसिपी। तो और ये बिरयानी मैं आप लोगों को पर्सनली रिकमेंड कर रही हूँ, प्लीज़ आप लोग इसे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। आज का किचन टिप्स है, हम जब भी किसी तरह के मटन या चिकन को ग्राइंड करते हैं ग्राइंडर में, तो उसके प्लेट के आसपास फैट के कुछ पार्ट्स लगे रह जाते हैं, जिसे हम वॉश करने के बाद भी निकाल नहीं पाते, वह बहुत मुश्किल हो जाता है उसे साफ़ करना। तो इसका एक बहुत ही सिंपल सा हैक मैं आप लोगों को बता रही हूँ। कुछ आइस के क्यूब्स लीजिए और उसमें थोड़े से लिक्विड डिश वॉशर को ऐड करके ग्राइंड कर दीजिए। तो जैसे ही वो आइस ग्राइंड होगी ना, तो उसमें जितने भी फैट है और गंदे पार्टिकल्स है उसमें स्टिक हो जाएंगे और आप इसे इजीली वॉश कर सकते हैं। और ये बहुत ही कमाल के चमकदार से आपके ग्राइंडर बन साफ हो जाएंगे। Thanks for watching.